नमस्कार दोस्तों, आज संध्या मिश्रा के किचन में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक नहीं किया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ढेर सारी लाइक कीजिए, जाकि जब भी कोई वीडियो बनाए तो आपके पास हमारा वीडियो हर समय पे मिलते जाए। यहाँ पे दोस्तों देख रहे हैं जैसे कि हमने 200 ग्राम बेसन लिए हैं, तो आज चल रहे हैं दोस्तों हम पापड़ बनाने यहाँ पे। तो यहाँ पे देख रहे हैं रिफाइन तेल लिए हैं, यहाँ पे देख रहे हैं आटे लिए हैं हमने, छोटी कटोरी से दो कटोरी आटे लिए हैं। तो अब बनाने चल रहे हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं आटे को हमने झाड़ लिए हैं पहले। तो यहाँ पे देख रहे हैं सभी चीज़ों को रख लिए हैं। यहाँ पे देख रहे हैं दो तीन चम्मच सूजी भी लिए हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं सूजी को हमने ले लिए हैं। तो ये बारी हुई हमारा सूजी है, बिल्कुल आपका मोटे दाना सूजी हो तो मिक्सर में पीस लीजिए। सूजी मिलाने से जैसे रहता है ये पापड़ बहुत कुरकुरे या बहुत टेस्टी पापड़ होता है। तो यहाँ पे इसको मिला लिए अच्छे से। अब इसमें डालेंगे नमक। नमक डालकर अब इसमें डालेंगे कलौंजी। कलौंजी को भी इसमें हम डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे डालेंगे चुटकी भर हींग डालेंगे। हींग डालने से इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है पापड़ की। अब यहाँ पे हमने हींग को भी डाल दिए। हींग को डालने के बाद तो यहाँ पे हमने देख रहे हैं नमक डाले हैं, जवाइन डाले हैं, कलौंजी डाले हैं और हींग डाले हैं इसमें। अब चुटकी भर इसमें डालेंगे कलर लाने के लिए अच्छे से हमने हल्दी डाल दी है। अब इसमें दो चम्मच रिफाइन तेल हाथ में लेकर इसको अच्छे से मोयन करेंगे। अब रिफाइन तेल ले लिया इसमें तो अच्छे से हम इसको मोयन कर ले रहे हैं पहले। तो अच्छे से इसको जैसे देख रहे हैं मोयन कर ले रहे हैं। तो दोस्तों इसको होली पे आप भी बना सकते हैं। अब यहाँ पे देख रहे हैं थोड़ी थोड़ी पानी डालकर हम इसको डो को तैयार कर ले रहे हैं पहले। इसमें ज़्यादा पानी एक साथ में आपको नहीं डालना है। अब यहाँ पे देख रहे हैं एक कप पानी लिए हम, तो हल्के हल्के से डालकर इसमें डो को तैयार कर रहे हैं। अब इसमें डालकर जैसे देख रहे हैं कि हम इसको मसल मसल के डो को तो अच्छे से चिकने करेंगे। इसको जैसे हम रोटी बनाने के लिए डो सानते हैं, तैयार करते हैं, इसी तरह इसको भी हमको चाहिए डो। अब इधर डो हमारा चिकना हो गया है, तो हाथ पे हमने रिफाइन लगाएंगे।
हाथ पे रिफाइन लगा के हम इसको चिकने कर ले रहे हैं अच्छे से। अब यहाँ पे अच्छे से चिकने कर लिए, इसको एक साइड में रख दे रहे हैं। अब इसी तरह बेसन को भी डो को तैयार कर ले रहे हैं। अब इसमें भी जैसे देख रहे हैं हमने जवाइन डाले हैं। जवाइन को इसमें हम जवाइन डालेंगे, कलौंजी नहीं डालेंगे इसमें। अब इसमें देख रहे हैं नमक डालेंगे, नमक इसमें हल्के डालना है। जैसे पापड़ के ऊपर से जिसको मन करता है उसमें नमक डाल लेता है। अब इस पर जैसे देख रहे हैं जीरे ले लिए हैं। अब इसमें जीरे भी डालकर अब हल्के से इसमें हींग को भी डाल दिए। अब अच्छे से इन सभी को मिक्स कर लेंगे हम। यहाँ पे देख रहे हैं मिक्स कर लिए। अब इसमें भी दो तीन चम्मच हमने रिफाइंड डालेंगे। इसमें देख रहे हैं दो तीन चम्मच इसमें भी रिफाइंड तेल डाल लिए। अब अच्छे से इसका मोयंग इसको भी तैयार कर लेंगे हम। तो दोस्तों इस तरह से होली पे आप बना के रख देंगे, कोई भी रिश्तेदार घर में आते हैं तो चाय पर आप दे सकते हैं इसको। तो देखिए इसका मोयंग तैयार हो गया है। अब इसमें भी थोड़ी थोड़ी पानी डालकर हम तैयार करेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों देख रहे हैं बहुत कम पानी हमारा दोनों डो तैयार भी हो गया है। और यहाँ पे देख रहे हैं पानी भी बच गया है एक कप में। अब दोनों को एक में हम डो को रख ले रहे हैं। अब इसको एक चौके लेंगे। चौके पे जैसे देख रहे हैं रोल साइज में हम बनाएंगे पहले। यहाँ पे देख रहे हैं रोल साइज में हमने बना लिए हैं। अब इसको चाकू से हम कट कर लेंगे। आपको जैसे छोटे बड़े साइज में रोटी बेलना हो उस तरह से इसको आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे छोटे छोटे हमने इसको कट कर लिए हैं। अब इसको रख दे रहे हैं, एक एक लोई लेकर इसमें हम बेलेंगे बेलन से। अब यहाँ पे जो बचा है इसको भी इसी तरह से हमने बना ले रहे हैं। तो यहाँ पे इसको भी हम बना लिए। तो अब दोस्तों देख रहे हैं कि आटे हम लगा लगा कर इसको अच्छे से बेलेंगे। इसको बिल्कुल पतला हुआ बेलना है आपको। यहाँ पे गोले जैसे देख रहे हैं कि हमने पेड़े के साइज लिए हैं। तो इसको जैसे आप गिलास से बे काट सकते हैं, इसको कटोरी से काट सकते हैं, कप हो छोटे साइज में तो कप से भी काट सकते हैं। जैसे आपको बड़ा छोटा पापड़ चाहिए उस तरह से काट सकते हैं, चाहे पूड़ी टाइप में बेल लें छोटे छोटे, उस तरह से भी आसानी पड़ता है। अब यहाँ पे देखिए हमने इसको बिल्कुल बहुत पतले बेले हैं।
अब इसको देख रहे हैं जैसे कि गिलास हमने बड़ी साइज़ में पानी पीने वाला गिलास लेंगे और उससे इसको हम काट लेंगे। तो आपको बेलन चलाना है, जैसे देखने हैं घुमा घुमा कर चलाना है, बिल्कुल एकदम पतला हुए। अब इस पर आटे लगाएँगे तो चिपकेगा नहीं हमारा, देखिए बहुत पतले हैं। तो बारी हुई गिलास से हम काट ले रहे हैं इसको अब यहाँ पे। तो यहाँ पे इसको देख रहे हैं काट लिए हैं, अब इसी तरह से प्लेट में रख ले रहे हैं। तो इसी साइज़ में हम दूसरा भी इसी तरह बना ले रहे हैं। ये जो बाकी बच रहा है इसको भी बारी में हम बना लेंगे बाद में। अब देखिए दूसरा भी इसी तरह से हम बेल ले रहे हैं। इसको हम देख रहे हैं जैसे कि गिलास है तो गिलास से भी काट सकते हैं, कटोरी से भी दिखा दे रहे हैं आपको। यहाँ पे छोटी कटोरी है तो कटोरी से थोड़ा गिलास से बड़ा कटेगा। तो यहाँ पे देखिए हम काट के इसको भी दिखा दिए। अब बहुत अच्छा कट गया है, देख रहे हैं, देखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। अब सारे हम इसी तरह से बेलकर अपने तैयार कर लिए हैं। अब दोस्तों हम तेल में इसको तरने जा रहे हैं। देखिए तेल हमारा गर्म हो रहा है एक साइड में। अब इसको देखिए इसी तरह से हम डालते जा रहे हैं। ज़्यादा तेल हमको आ रहा गर्म रहेगा तो पापड़ जल सकता है। तो मीडियम में तेल गर्म रहता है, जैसे देखते हैं समोसा तरते हैं हम लोग बनाते हैं तो गैस को मीडियम कर देते हैं। उसी तरह इसको भी तरना है तो मीडियम करेंगे तो बहुत कुरकुरे, बहुत खस्ते वाला बनता है। अब सभी पापड़ को इसी तरह से हम पलट ले रहे हैं पहले। इसी तरह हम मीडियम आंच पे इसको पकाएँगे पहले। अब देख रहे हैं कितनी अच्छी पक गया हमारा, तो इसको हम निकाल ले रहे हैं एक प्लेट में। तो यहाँ पे देख रहे हैं जाली वाला छन्नी लिया हमने, इसमें डाल दिए हैं तो इसमें जैसे तेल रहता है बहुत आसानी से निकल जाता है इसमें से। अब इधर देख रहे हैं कि इसको भी डाल दिए एक थाली में हम रखते जा रहे हैं इसको। अब इसी तरह सारे पापड़ को हम बना लेंगे। तो देखिए पापड़ हमारा बनकर तैयार हो गया है आटे का। अब बेसन के भी पापड़ को इसी तरह हम बना लेंगे। तो यहाँ पे बेसन को भी पापड़ को हम जैसे मीडियम आंच पे पकाएँगे। तो यहाँ पे देख रहे हैं बेसन वाला भी बनकर हमारा इसी तरह से तैयार हो गया है। अब इसको भी छान कर हम निकाल लेंगे पलट कर। तो देखिए कितनी अच्छा से पापड़ हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो दोस्तों बिना धूप के इस तरह से हमने बना के पापड़ घर में रख सकते हैं। बहुत आसानी है पापड़ बनाना ये। और यहाँ पे दोस्तों बहुत कुरकुरे पापड़ बनकर तैयार हो गया है। तो इसको चाय के साथ में आप जार में बना के रख सकते हैं।
अब इसको हम निकाल लिए। तो दोस्तों यहाँ पे बन के तैयार हो गया है हमारा पापड़। तो दोस्तों आज की रेसिपी हमारा आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलेंगे। इसको हम देखिए दिखा दे रहे हैं हाथ से मलकर भी। ये देखिए कितने कुरकुरे पापड़ है ये। तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ढेर सारी लाइक कीजिए। आज की रेसिपी हमारा आपको अच्छा लगा होगा तो दोस्तों लाइक करना ना भूलें, या कि जब भी कोई वीडियो बना तो आपके पास हमारा वीडियो हर समय पे मिलते जाए। तो यहाँ पे दोस्तों हम बना के रख लिए हैं अब तो इसको हम कोई जार में रख देंगे। फिर हम नई रेसिपी के साथ आप सभी से मिलेंगे।